Hey guys, welcome to tech with Bihari. मेरा नाम विवेक है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आप अपने जीमेल अकाउंट का पासवर्ड जो है भूल चुके हैं तो आप आगे क्या करेंगे ताकि आपका जो पासवर्ड है वो आपके पास आ जाए। तो दोस्तों, हम वीडियो स्टार्ट करें उनसे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आप अपना पासवर्ड जीमेल का पता करना चाहते हैं तो आपके पास जो है एक मोबाइल नंबर होना चाहिए, वो मोबाइल नंबर जो आप उस जीमेल अकाउंट में दिए हैं, मतलब जब भी क्रिएट किए होंगे आपको वो मोबाइल नंबर मांगा होगा और वो मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। बेटर होगा कि आप इस फ़ोन में वो मोबाइल नंबर लगा लें जिस फ़ोन में आप ये प्रोसेस करने जा रहे हैं, ताकि कोड वेरिफिकेशन हो तो वो ऑटोमेटिक हो जाए और आपको कहीं कोई दिक्कत ना आए। तो चलिए, हम जो भी स्टेप फॉलो कर रहे हैं वो आप करते चलिए, आपको जीमेल का अकाउंट का जो पासवर्ड है वो आपको पता चल जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन में जो सेटिंग का ऐप है उस ऐप को ओपन करेंगे। तो यहाँ से चलिए हम सेटिंग वाला जो ऐप है इसको हम ओपन करते हैं और इसके सेटिंग में आपको एक टर्म ढूंढना होता है, एक टर्मोलॉजी है जिसका नाम है हमारा अकाउंट्स। तो आप सिंपली अकाउंट सर्च कर ली सर्च कर लीजिए, किसी में जो है सिंक का भी ऑप्शन आ सकता है तो आप सिंक पे भी जा सकते हैं, दोनों चीज़ सेम ही है। तो यहाँ से हम चलिए अकाउंट पे हम क्लिक करते हैं और यहाँ से ऐड अकाउंट जो है हमारा इस पर हम क्लिक करेंगे ऐड अकाउंट पे। तो यहाँ पे चलिए हम ऐड अकाउंट क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जीमेल अकाउंट चूज करना है तो आप गूगल वाले पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम गूगल पे क्लिक करते हैं और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो है जीमेल अकाउंट डालना होता है। तो जिस भी जीमेल अकाउंट का आप पासवर्ड पता करना चाहते हो वो अकाउंट जो है यहाँ पे आप फिल कर देंगे। जीमेल अकाउंट में आप जब भी यहाँ पे टाइप करेंगे तो एक चीज़ ध्यान देना है कि आप जो है हर लेटर और हर चीज़ को आप सही से देखें, क्यों कई बार होता है कि हम जो यहाँ पे दे रहे हैं वो हमारा डिटेल ही नहीं मैच करता है। तो यहाँ पे हर चीज़ अगर आपका सही है, हर चीज़ सही से फिल कर लेते हैं तो then आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। उसके बाद जो है हमारे सामने पासवर्ड वाला पोर्शन आ जाता है। तो यहाँ पे आपको पासवर्ड नहीं पता है तो आप फॉरगेट पासवर्ड पे जो है जाएंगे। तो यहाँ से चलिए हम फॉरगेट पासवर्ड पे जो है क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले तो आपका मोबाइल नंबर दिखा देगा कि आप इसमें कौन सा मोबाइल नंबर जो है जोड़ के रखें और कोड वेरिफिकेशन के लिए आपको बोला जाता है कि आप टेक्स्ट के थ्रू करना चाहते हैं या कॉल के थ्रू। अगर टेक्स्ट पे करते हैं तो ये एक मैसेज सेंड करेगा और कॉल के थ्रू आप करते हैं तो आपको कॉल करके वो कोड बताया जाएगा जो कोड आपको यहाँ पे फिल करना होता है। चलिए यहाँ पे हम टेक्स्ट चूज कर लेते हैं तो हम टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो आप टेक्स्ट पे क्लिक कीजिए अगर आपका इसमें लगा है फ़ोन। अगर इसमें अगर आपको फ़ोन लगा रहेगा, मतलब सिम लगा है, तो ये ऑटोमेटिक वेरीफाई कर लेगा अकाउंट को, और नहीं लगा है तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा वो ओटीपी डालने का। तो वो सिम पे जो ओटीपी आया वो आपको यहाँ पे सिंपली फिल कर देना होता है। तो ये इसमें ऑलरेडी लगा है पहले से, तो ये ऑटोमेटिक वेरीफाई करके हमको अगला स्टेप यहाँ पे देगा। तो यहाँ पे आपको जो है अपना पासवर्ड फिर से नया पासवर्ड चूज करना है। क्रिएट पासवर्ड में आप नया पासवर्ड देंगे और जो पासवर्ड ऊपर लिखेंगे वही पासवर्ड आपको कंफर्म पासवर्ड में लिखना होता है। चलिए यहाँ से हम जो एक पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं। अगर आप अपना पासवर्ड को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं, मतलब कि वो उस पासवर्ड को कोई आसानी से क्रैक नहीं कर सके, तो आपको मैं एक सजेस्ट करता हूँ कि एक कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर और साथ ही एक जो है उसमें आप नंबर और एक कोई स्पेशल कैरेक्टर यूज कर सकते हैं, जैसे कि एट the rate hashtag. इस टाइप का जो पासवर्ड होता है हमारा वो इससे आसानी से कोई जल्दी क्रैक नहीं कर सकता है। तो आप इस टाइप का पासवर्ड यहाँ पे बना के आगे का स्टेप फॉलो कर सकते हैं। चलिए यहाँ से हम दोनों चीज़ जो है पहले फिल करते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान देना है, जो भी पासवर्ड बना रहे हैं वो पासवर्ड एटलीस्ट एट कैरेक्टर का होना चाहिए, मतलब कि उसमें आठ हर चीज़ मिला के अंक, लेटर और जो कैरेक्टर यूज कर रहे हैं हर चीज़ मिला के आठ कम से कम होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आप जो है सेव पासवर्ड पे क्लिक कर देंगे। तो उसके बाद जो है अगर आपका सारा कुछ सही रहेगा तो इसका जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसे आप I agree कर दीजिए और आपका जो पासवर्ड है वो अपडेट हो जाएगा, मतलब कि आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। उसके बाद आप जो है कहीं पे भी इस डिवाइस से या किसी भी डिवाइस पे आप जाकर जो है इस ईमेल आईडी और जो पासवर्ड आप बनाए हैं उससे आप लॉगिन कर सकते हैं। तो ये था एक सिंपल सा तरीका जिसके मदद से आपने सीखा कि कैसे जो है हम अपने जीमेल अकाउंट का पासवर्ड पता कर सकते हैं। I hope आपको सारा कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर कोई डाउट रह जाता है इसके बावजूद भी तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ ही चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलेंगे ऐसी और वीडियो के साथ बहुत जल्द।